हेलो दोस्तों, नमस्कार, जोहार, स्वागत है मेरे YouTube channel Anmol Keshri पे। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास है। आपने थंबनेल देखा और थंबनेल देख के इस video में आया तो कहीं ना कहीं गाइज आपके मन में भी एक व्हीकल लेने की इच्छा होगी, एक फोर व्हीलर रखने की इच्छा होगी, तो इसीलिए आप इसी उद्देश्य से आप इस video में आए हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे इंडिया के जितना भी पॉपुलेशन है उनमें से केवल 5% ही पॉपुलेशन कार यूज कर पाते हैं। तो आप सोच सकते हैं दोस्तों, 130 करोड़ हमारी जनसंख्या है और 130 करोड़ में मात्र 5% लोग हमारे कार यूज कर रहे हैं, अपना खुद का गाड़ी है उनके पास। तो ये काफी दुखद बात है। और जो middle class family होते हैं वे कार एक रख सकते हैं। अगर आप इस video को एंड तक जरूर देखते हैं तो आपको मैं बताऊंगा कुछ ऐसे कार्स के बारे में जिसे आप रख सकते हैं और खरीद सकते हैं। मैं मजदूर वर्ग और जो निम्न वर्ग है उनके उनके ऊपर बात नहीं करूंगा, जो एकदम नीचे वर्ग, निचला वर्ग है, क्योंकि भाई देखिए उनके लिए तो मेहनत मजदूरी करना करके पैसा कमाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और उनको बहुत ही मेहनत करने के बाद भी बहुत कम पैसा मिलता है। इसके साथ साथ दोस्तों उनका घर चलाना मुश्किल हो जाता है, तो वो एक बाइक तक नहीं रख सकते हैं, तो ऐसे कंडीशन पे वे कार कहाँ से रखेंगे। लेकिन बात यहाँ तक आके अटकती नहीं है, बात इससे आगे भी बढ़ती है कि निम्न जो मध्यम वर्ग है, जो middle class family है, जो अपना घर चला पाते हैं और थोड़े पैसा सेविंग्स कर सकते हैं, उनके ऊपर मैं आज बात करूंगा कि जो पैसा हल्का फुल्का भी सेविंग करते हैं, बचाते हैं, तो भाई आप जो आप सोचते होंगे कि कार ले लूं, कार ले लूं, लेकिन आप कार नहीं ले पाते हैं। क्यों? क्योंकि आपके मन में एक खौफ आ जाता होगा कि अगर मैं कार ले लेता हूं तो उसका मेंटेनेंस कॉस्ट क्या होगा, और अगर मैं अगर कार भी लेने जाऊं से तो बहुत ही ज्यादा रेट पड़ जाएगी और तरह तरह की बातें आती है। वो फिर अपने गार्जियन से डिसीजन लेते हैं कि मुझे कार लेना चाहिए, मुझे कार लेना चाहिए, बट घर वाले भी डिसीजन नहीं दे पाते हैं क्योंकि उन्होंने भी कभी कार नहीं लिया है। तो जो मेरे उम्र के भाई लोग हैं या फिर मेरे से बड़े भैया लोग भी हैं, तो उनका जो सपना रहता है वो टूट जाता है, और जब किसी का सपना टूटता है उस, तो उससे बुरी बात और कोई नहीं होती है। दोस्तों आप इस video में आए हो तो मैं आपको एक ऐसी जानकारी दूंगा जिससे आपका सपना पूरा हो सकता है। भाई इस video में मैं आपको तीन कार के बारे में बताऊंगा। तीन कार जो है ऑसम कार है यार, यानी इंडिया के अंदर इसका क्रेज जो है काफी ज्यादा रहा और पकड़ जो है काफी ज्यादा बनाई, इंजन भी काफी ज्यादा रिफाइन है। सबसे पहला नंबर पे दोस्तों आता है Tata Nano Lx मॉडल, जो कि अभी आप देख रहे हैं इस video में, यह है Tata Nano Lx मॉडल। और भाई काफी बढ़िया कार है गाइस, ऑसम कार है। आपको इंडियन मार्केट के अंदर ओल्ड ये चालीस हजार के अंदर अंदर में मिल जाएगी, तो आपको कोई सा भी दिक्कत नहीं आने वाला है इस कार में।
आपको चालीस हजार से पैंतालीस हजार तक के बीच में काफी बढ़िया कार मिलेगी। और सी एक्स मॉडल की बात करें तो सी एक्स मॉडल इससे लो मॉडल है, जिसका प्राइस एल एक्स मॉडल से थोड़ा लो है, मतलब वो आपको लगभग लगभग पैंतीस से चालीस हजार के बीच में मिल जाएगी। मैंने इस गाड़ी को खरीदा मात्र चालीस हजार रुपये में, और आप सोच सकते हैं चालीस हजार में इतना बढ़िया कंडीशन का कार, औसम कार है यार, औसम औसम वाली फीलिंग आती है इस कार में। और इस कार पे मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूं, तो आप जाकर मेरे चैनल पे विजिट कीजिए और देखिए। मैं लिंक भी डाल दूंगा एक दो को वीडियोस का डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, तो आप जाकर वहां से विजिट कर लीजिएगा। सेकेंड नंबर पे दोस्तों आता है Alto. बहुत ही प्रचलित गाड़ी है, बहुत ही प्रसिद्ध गाड़ी है, इंडिया के अंदर काफी ज्यादा फेमस हुई अपने समय में, अपने जमाने में। और गाड़ी ये जो है काफी हाई, अ, मतलब मस्त है और चलाने में भी बहुत ही बढ़िया। मैं चला के भी देखा ये गाड़ी L X I top model अगर आप लेते हैं गाइस तो इस पे आपको पावर स्टीयरिंग का ऑप्शन मिल जाता है और काफी बढ़िया गाड़ी है, मतलब कि क्या बोले, बहुत ही अच्छा लो मेंटेनेंस कार है। तो आप अगर लेना चाहें तो ये गाड़ी ले सकते हैं। और ये गाड़ी आपको मिलेगी सेकेंड हैंड मार्केट के अंदर ओनली फॉर सत्तर से अस्सी हजार के बीच में। आप उससे कम में भी ले सकते हैं गाइस, ठीक है। आपके ऊपर है कि आप कि, कितना बार्गेनिंग करा सकते हैं, लेकिन मैं अपने हिसाब से एक मैक्सिमम प्राइस आपको बता रहा हूँ सत्तर से अस्सी हजार के बीच में। इसके बाद दोस्तों मैं तीसरे नंबर पे रखूंगा Hyundai का सेंट्रो कार को। और इस कार की भी बहुत ही खासियत है क्योंकि इसका जो इंजन है वो काफी दमदार है भाई, इसीलिए आज भी ये जो कार है वो इंडियन मार्केट के अंदर अवेलेबल है। अभी इसका अपडेटेड मॉडल है और इसका अपडेटेड मॉडल आपको ऑटोमेटिक गियर के साथ में मिलेगा। तो आप अगर लेना चाहो तो सेंट्रो ले सकते हो, हाइट वाली गाड़ी है सेंट्रो, ठीक है। और आगे भी इसका सेफ्टी है, काफी बढ़िया गाड़ी है, मतलब ओवरऑल लुक भी काफी बढ़िया गाड़ी का और आराम से आप उस गाड़ी पर सफर कर सकते हो। तो मैंने आपको तीन गाड़ियों का ऑप्शन दिया और तीन गाड़ियों का ऑप्शन इसलिए दिया, मैं और भी गाड़ियों को रख सकता था लेकिन नहीं रखा, क्योंकि भाई ये जो तीन गाड़ियां हैं बहुत ही औसम चीज है और बहुत ही लो मेंटेनेंस गाड़ी है, ठीक है। प्लस, प्लस इस गाड़ी के और क्या क्या खासियत है मैं आपको बता देता हूँ कुछ बातें। इन गाड़ियों का जो मार्केट रेट है वो, अ, मतलब आप अभी ले रहे हैं और अब अगर आप एक साल बाद भी बेचना चाहें, ठीक है, अगर आप, अ, मन किया आपको कि नहीं, नहीं रखना है अभी बाई कार, तो आपका जो पैसा है वो इन्वेस्ट आप जितना किए थे उतना आपको मिल जाता है और डूबता नहीं है आपका पैसा। और सेकंड चीज है कि आपको कोई भी, अ, पार्ट्स अगर खराब हो जाता है गाड़ी का तो वो आपको इंडिया, अ, सेकेंड हैंड मार्केट के अंदर अवेलेबल हो जाएगा। इंडिया के अंदर कहीं भी इन तीनों गाड़ियों के पार्ट्स आपको आसानी से मिल जाएंगे, चाहे आप कोई सा भी सिटी में रहते हो आपको आसानी से कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इसलिए मैंने इस, इन तीन गाड़ियों को शामिल किया है लिस्ट में।
तो भाई मैं कुल मिला के यही कहना चाह रहा था कि अगर आप एक middle class family के हैं और अगर आप कार लेना चाहते हैं तो गाइज आप एकदम बेझिझक लीजिए। और मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त Anmol Keshri, आपका छोटा भाई Anmol Keshri. दोस्तों मैं आपको बताता हूं आपको कैसे लेना है second hand car. आपको olx से लेना है। अगर आपको olx में समझ में नहीं आता है तो इस पर भी मैंने एक वीडियो बनाई है कैसे आप सामान सर्च करें, और olx वाला वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दूंगा, तो वहां से जाकर विजिट कर लीजिएगा, तो आपको कहीं से भी कोई परेशानी नहीं आएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप अपने स्टेट के अंदर, आप अपने सिटी से ही गाड़ी परचेज कर सकते हैं और वो भी कम प्राइस में। दूसरी बात है भाई कि आप अगर किसी को जानते पहचानते हैं या फिर आपके अगल बगल में कोई भी ऐसा गाड़ी बेच रहा है तो आप वहाँ उस उनसे भी ले सकते हो, उनमें भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तीसरा जो हमारे अंदर डर रहती है, घबराहट एक बनी रहती है व्हीकल खरीदने से पहले, वो ये रहती है कि भाई पेपर कैसा है, और पेपर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो पेपर जो है गाइज, पेपर पे भी मैंने वीडियो बनाया है, तो आप जाके डिस्क्रिप्शन पे देखिए, मैं लिंक वहां भी डाल दूंगा, तो गाइज आप वहां से विजिट कर लीजिएगा। ऑल टोटल पेपर के ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है भाई, जाओ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जल्दी से देखो। तो दोस्तों मैंने आपका जितना भी डाउट था, जितना भी आपके आ, कम आ, था, वो मैंने लगभग लगभग क्लियर कर दिया है। और लास्ट में मैं आपको एक इम्पोर्टेंट बात और बता दूं कि मेंटेनेंस, आप लोग मेंटेनेंस डरते हैं कि भाई मेंटेनेंस जो है बहुत ही हाई होगा या फिर कार रख रहे हैं तो बहुत ही आ, मुझे खर्चा करना पड़ेगा पैसा। बिल्कुल ऐसा नहीं है, ठीक है। मेरा जो कार है, मेरा एक साल हो गया लिया हुआ, अभी तक मैंने तीन हजार रुपया खर्चा करा है। मैंने जो तीन गाड़ी आपको बताई, ये तीनों गाड़ियां जो है मोटरसाइकिल जो है उसके सेम सर्विस कॉस्ट पे ही इनका सर्विस हो जाता है, इसलिए मैंने इन तीन गाड़ियों को रखा है। बहुत ही प्यारी गाड़ी, औसम फीलिंग आपको देगी भाई, अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो बेझिझक। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। जय माता दी, वंदे मातरम। Thank you so much guys watching this video. जय हिंद, जय भारत।